हेलो गाइस, नमस्कार। Welcome back to my channel pregnancy knowledge help. दोस्तों, इस चैनल में और इस नई video में बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का। अगर आप गर्भवती हैं तो आपके मन में एक टेंशन ज़रूर हो रही होगी सूर्य ग्रहण को लेकर, और आप ये ज़रूर सोच रही होंगी, आपके मन में ये डाउट ज़रूर चलता होगा कि इसकी सही आखिर टाइमिंग है क्या, क्या ये दिन में है या फिर रात में है, सही टाइमिंग क्या है, क्योंकि ये चीज़ इस ग्रहण में बहुत ज़्यादा डाउट हो रहे हैं लोगों को। तो घबराइए नहीं, आप इस video को एक बार देख लेंगी ना तो 100% गाइस आपके डाउट जितने भी मन में चल रहे हैं वो सारे ही क्लियर हो जाएंगे। तो video को आपको पूरा देखना है और आज की video में आज हम ये भी बताएंगे कि इसकी सही टाइमिंग क्या है, क्या ये भारत में दिखाई देगा या फिर नहीं देगा, क्या गर्भवती महिलाओं को नियम पालन करने की आवश्यकता है या फिर नहीं है। सारी ही जानकारी इस video के अंदर आपको मिल जाएगी। बस आपको video को पूरा वॉच करना है। Video को स्टार्ट करने से पहले गाइस हमारे चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन आपको जो बगल में दिखती है उसे दबाकर ऑल बटन पर प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। ठीक है, तो आपको सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि और भी ग्रहण आने वाले हैं तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। ठीक है, तो video को शुरू करते हैं। अब जान लेते हैं सूर्य ग्रहण के बारे में सारी डिटेल में। दोस्तों, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण अप्रैल माह में लगने जा रहा है। सूर्य ग्रहण दोस्तों एक खगोलीय घटना होती है। धार्मिक तौर पर माना जाए तो सूर्य ग्रहण को अशुभ माना जाता है, मतलब धार्मिक तौर पर सूर्य ग्रहण को अशुभ माना जाता है। ऐसे में आइए जानते हैं भारत में सूर्य ग्रहण की डेट, समय और सूतक काल के बारे में सब कुछ डिटेल में जान लेते हैं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण किसे कहा जाता है? सबसे पहले आपके मन में ये डाउट जरूर चलता होगा कि आखिर सूर्य ग्रहण होता क्या है, किसे कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा, पूरा video देखिएगा, सब समझ में आपको आ जाएगा। दोस्तों, सूर्य ग्रहण उसे कहा जाता है जब चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह से ढक देता है। इस स्थिति में सूर्य की किरणें धरती तक नहीं पहुंच पाती, इसे ही दोस्तों सूर्य ग्रहण कहा जाता है। जब चंद्रमा सूर्य को आंशिक रूप से ढकता है तो सूर्य की किरणें धरती तक कम मात्रा में आ पाती हैं, जिसे आंशिक सूर्य ग्रहण कहा जाता है। वहीं दोस्तों चंद्रमा सूर्य के मध्य भाग को ढकता है तो इस स्थिति में सूर्य एक अंगूठी की तरह नजर आने लगता है, तब इस स्थिति को वलयाकार सूर्य ग्रहण कहा जाता है। अब आप ये तो समझ गए होंगे कि सूर्य ग्रहण किसे कहा जाता है। अब इसकी सही टाइमिंग जान लेते हैं। ध्यान से सुनिएगा, पूरा video वॉच जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इसकी सही टाइमिंग क्या है वो हम बताते हैं। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को मध्य रात्रि बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा और सुबह चार बजकर सात मिनट तक रहेगा।
एक बार फिर ध्यान से सुनिएगा और ये आंशिक सूर्य ग्रहण होगा, ठीक है। एक बार फिर से आप सुन लीजिएगा, टाइमिंग मैं आपको बता रही हूँ। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को मध्य रात्रि बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा और सुबह चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। यह आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। अब आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि सूर्य ग्रहण तो दिन में पड़ना चाहिए, तो इसकी रात में टाइमिंग क्यों है? कोई बात नहीं, आप घबराइए नहीं, पूरा video देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि इसकी जो टाइमिंग है वो रात में क्यों है। दोस्तों, साल का जो पहला सूर्य ग्रहण है वो कहाँ-कहाँ दिखाई देगा वो आपको ध्यान से सुनना है। साल का पहला सूर्य ग्रहण दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी पश्चिमी हिस्से में प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में नजर आएगा। क्योंकि ये भारत में नजर नहीं आएगा तो इसका कोई भी सूतक मान नहीं होगा। दोस्तों, जब ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई ही नहीं देगा तो इसका सूतक मान क्यों होगा, आपको खुद समझना चाहिए। तो ये भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। वैसे तो आ, काफ़ी सारे नियम पालन करने पड़ते हैं। ग्रहण जब पड़ता है, जब सूर्य ग्रहण पड़ता है और जब चंद्र ग्रहण पड़ता है तो एक गर्भवती महिला को काफ़ी सारे नियम पालन करने होते हैं। लेकिन गाइस, वो आपकी इच्छा है, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप नियम पालन करना चाह रहे हो तो आप कर सकते हो, लेकिन इससे आ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और कोई आपको नियम पालन करने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए इसकी टाइमिंग है वो रात में है, क्योंकि इंडिया में ये दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए इसकी जो टाइमिंग है वो रात में है। और कई कंट्री में ये दिखाई दे रहा है, जो मैंने अभी आपको बताया है, जिन देशों में ये दिखाई दे रहा है तो वहाँ पे दिन होगा और इसीलिए इसकी टाइमिंग भारत में रात को है, ठीक है। तो आशा करते हैं आपके जितने भी डाउट हैं वो इस video में क्लियर हो गए होंगे, आपको सब समझ में आ गया होगा। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आती है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और टेंशन बिल्कुल भी ना लें। जो भी जानकारी दी गई है हंड्रेड परसेंट सही जानकारी आपको दी गई है। हमारी जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई हो आप लोगों को तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में जो आपको बेल आइकन दिखती है उसे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए आज की video यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट video में।